हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज के व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। अगर आप नॉर्थ ईस्ट नहीं घूमे हैं तो चलिए मेरे साथ। जी हाँ, अगर आप घूमने के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं तो इस बार अपनी लिस्ट में नॉर्थ ईस्ट को ज़रूर शामिल कर लीजिए और एक अच्छा खासा बजट भी बना लीजिए। तो चलिए आज आपको दर्शन कराते हैं प्राचीन मंदिर शिवसागर, जो बाबा भोलेनाथ का मंदिर है और बहुत ही प्राचीन है। और आपको मैं बताने वाली हूँ इस ब्लॉग में कि इस मंदिर को किसने बनवाया था और आप यहाँ पर अगर आना चाहते हो तो आपको कैसे आना है, तो इसके लिए आपको फुल वीडियो ज़रूर देखना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस मंदिर में आना चाहते हैं, शिव सागर मंदिर में आना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको असम आना पड़ेगा। असम के गुवाहाटी में आना पड़ेगा और गुवाहाटी से ये one twenty one thirty kilometre पड़ता है। और अगर वहाँ से अगर आप आ रहे हैं तो आप गुवाहाटी से आप जोरहाट के लिए आएंगे तो ये डेढ़ सौ किलोमीटर पड़ता है और यहाँ से भी फिर आपको 55 किलोमीटर और पड़ेगा। तो मैं जोरहाट से शिवसागर जा रही हूँ क्योंकि यहाँ से 55 किलोमीटर ही पड़ता है। तो आज मेरे बेटे का जन्मदिन है तो हम लोग वहाँ पर बाबा भोलेनाथ के यहाँ दर्शन करने जा रहे हैं। बताया जाता है कि इस मंदिर को शिव राजा ने बनवाया था, जो शिव थे और वो भगवान भोलेनाथ के बहुत बड़े भक्त थे और उनकी जो पत्नी थी उन्होंने अंबिका ने इस मंदिर को आ, कह उनके कहने पर इस मंदिर का निर्माण किया गया था। और ये काफ़ी प्राचीन मंदिर है और जब आप इस मंदिर में जाओगे ना आपको एक अलग ही वाइब आने वाली है। तो देखिए हम लोग मंदिर पहुंच चुके हैं, पचपन किलोमीटर दूरी पर ही है। अगर आप यहाँ आते हैं, ऐसे तो यहाँ पर चाय के लिए तो असम फेमस ही है, तो अगर आप यहाँ आते हैं तो आप यहाँ की चाय लेकर भी जाएं और पीकर भी जाएं। और मंदिरों के लिए शिवसागर वैसे भी बहुत फेमस है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे मंदिर हैं, भगवान विष्णु का भी मंदिर है, लेकिन शिवसागर जो है वो काफ़ी फेमस मंदिर है और यहाँ पर लोग आते हैं और अपनी मन्नत भी मांगते हैं। मंदिर के बाहर आपको प्रसाद की सुविधा है, आप वहाँ से प्रसाद खरीद के आप मंदिर में प्रसाद चढ़ा सकते हैं। और यहाँ पर जो भीड़ भाड़ है वो ज़्यादा नहीं है और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी भीड़ नहीं है, कभी भी आप किसी भी डे भी आ सकते हैं यहाँ पर। तो देखिए मंदिर जो है वो काफ़ी बड़ा है, काफ़ी बड़ी जगह में फैला हुआ है। तो अब हम मंदिर के अंदर जाएंगे और आपको भगवान भोलेनाथ के दर्शन कराएंगे। अभी हम लोग गए थे सितंबर में तो थोड़ी सी यहाँ पर गर्मी रहती है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन हाँ गर्मी है। और यहाँ पर आप साइड में देख रहे हैं यहाँ पर दिया जलाया जाता है। तो मैं तो ये कहती हूँ अगर आप पास से आ रहे हैं तो आप अपने घर से दिया लेकर ही आएँ, क्योंकि यहाँ पर जो दिया मिलता है ना उसमें जो मोम होता है, मोमबत्ती वाला, वो ही रहता है। बोलते तो घी है, कुछ घी वगैरह भी मिक्स होता होगा, लेकिन मैं तो कहती हूँ अगर भगवान के दर पे अगर एक दिया लगाना है तो हम हमारे घर से ही क्यों ना लेके आएँ, और प्रसाद भी आप अपने घर से ही लेकर आएँ तो ज़्यादा अच्छा होगा। और यहाँ इसके पीछे जो झील है ना उसमें कमल के फूल खिले हुए हैं, इतने सुंदर कमल के फूल हैं ना। अगर ये देखिए मैं भगवान को कमल का फूल ही लेकर जा रही हूँ, ये आपको बाहर इजीली दुकान पे मिल जाएगा, दस रुपये का एक फूल मिलता है और ये थाली भी मिलती है। तो प्रसाद ज़्यादा महंगा नहीं है।
लेकिन हाँ, अगर आप समझदारी से घूमोगे तो आपके लिए ज़्यादा महंगा नहीं, अदरवाइज़ आपसे ज़्यादा पैसे भी ले सकते हैं। तो भाई चलिए करते हैं मंदिर में प्रवेश। तो मंदिर में अभी ज़्यादा लोग नहीं हैं, लोग कुछ लोग आए हुए हैं, कुछ लोग जा रहे हैं। तो हम लोग करीब पहुँचे हैं, अभी करीब साढ़े बारह के आसपास हो गया है और हम सुबह घर से निकले थे नौ बजे के आसपास और हम बीच में रुकते रुकते ही आए हैं क्योंकि वहाँ से करीब दो से ढाई घंटा कार से लग जाता है और मेरी बेटी को उल्टी आती है तो इसलिए हमें थोड़ा सा रुकना पड़ता है। तो अब हम मंदिर के अंदर जा रहे हैं। आप खुद ही देखिएगा कि मंदिर के अंदर कितना मतलब पुराना प्राचीन मंदिर है। तो भाई हम मंदिर के अंदर प्रवेश कर गए हैं। तो थोड़ा सा अंदर जाकर मंदिर है तो एकदम गर्मी सी आपको लगेगी और ऐसा लगेगा कि मतलब एक अलग सी वाइब आती है, एक आध्यात्मिकता की कि हाँ भाई हम कोई ऐसी जगह आए हैं, एक पवित्र जगह पर आए हैं जहाँ पर आपको एहसास होगा कि यस भगवान का कुछ तो है यहाँ पर। तो देखिए हम अंदर प्रसाद लेकर आ गए और यहाँ पर बैठे हुए हैं पुजारी। तो हम पुजारी जी से आज बेटे का जन्मदिन है तो थोड़ी पूजा करवाएंगे, फिर उसके बाद हम आपको यहाँ के बारे में और बाहर के मंदिर के बारे में घुमाएंगे कि यहाँ पे और क्या-क्या है। तो देखिए अभी तो पहले हम पूजा करवा लेते हैं। तो पूजा अगर आप करवाना चाहते हैं तो आप जो भी सामान है अपना साथ लेके जाइए और वो दान दक्षिणा मांगते नहीं हैं पुजारी, जो भी आप देंगे वो इजीली ले लेते हैं। तो इस मामले में तो ये पुजारी बहुत अच्छे थे। तो अब हम लोग नीचे बैठ के पहले पूजा कर लेते हैं। और जो नारियल है, मिठाइयाँ हैं, ये सब मिठाई मैं अपने घर से ही लेकर आई थी, क्योंकि मैंने देखा है कि मंदिरों के आसपास जो मिठाई होती है या प्रसाद होता है वो इतना अच्छा नहीं मिलता है। तो इसलिए मैं अपने वहाँ से काफ़ी अच्छी दुकान से, जहाँ से आ, मतलब कहते हैं ना कि अगर आप जो चीज़ आप खुद नहीं खाते वो भगवान को क्यों अर्पित कर रहे हो, तो बस ऐस, ऐसा ही सीन मेरे भी साथ है। क्योंकि मैं जब मंदिरों के बाहर जो भी प्रसाद मिलता है ना वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तो इसीलिए मैं अपने घर से ही लेकर गई थी। तो अब हम भगवान को भोग लगाने के लिए भग, ये जो है पंडित जी लड्डू निकालेंगे और लड्डू का भोग लगाएंगे। फिर उसके बाद जो नारियल तोड़ा जाता है वो इस मंदिर के जस्ट जैसे पुजारी बैठे हैं उसके पीछे ही जाकर नारियल तोड़ने की एक जगह है, आप वहाँ पे नारियल तोड़िए और अपनी मन्नत मांग लीजिए। कहते हैं कि यहाँ पर मांगी हुई मन्नत कभी आ, खाली नहीं जाती है। तो इसको मेरे हस्बैंड हैं जो तोड़ेंगे, क्योंकि औरतें हैं जो नारियल को नहीं तोड़ती हैं, तो इसीलिए मेरे हस्बैंड जाके नारियल तोड़ेंगे। और अभी हमको ये दे रहे हैं चरणामृत।
और ऋत्वी जो है वीडियो बना रही थी तो इसीलिए उसको लेने में थोड़ा सा टाइम लगा। तो अगर आप नॉर्थ ईस्ट आ रहे हैं ना घूमने के लिए, तो यहाँ पर घूमने के लिए इतनी सारी जगहें हैं। और ऊपर से मैं यहाँ नॉर्थ ईस्ट में अभी करीब चार साल रहने वाली हूँ, तो मैं आपको नॉर्थ ईस्ट की जितनी भी जगहें हैं, अगर आप घूमने आना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको बहुत सारे वीडियोज़ मैं ला कर दूँगी। और यहाँ पर घूमने के लिए एक से बढ़कर एक जगह है, तो अगर आप इजीली घूमना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सारी चीज़ों की आने से पहले है जो नॉलेज मिल चुके। शिव सागर को शिव सागर भी कहा जाता है और यहाँ पर बहुत सारे लोग घूमने आते हैं। अगर आप काजीरंगा आए हैं घूमने, काजीरंगा नेशनल पार्क, तो आप इस जगह को ज़रूर विज़िट कीजिएगा। ये बहुत ही प्यारी जगह है और यहाँ पर आप यहाँ के जो ऑथेंटिक क्यूजीन है, जो खाना है यहाँ का, आप वो ज़रूर खा खाइएगा, क्योंकि यहाँ का खाना बहुत ही डिलीशियस है, बहुत ही अच्छा है और एक नया एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। और यहाँ की चाय जो है वो तो कमाल ही है, आप यहाँ की चाय ज़रूर पीजिएगा, क्योंकि यहाँ की चाय बिल्कुल मत मत मिस कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर एक चाय ही तो है जो जिसके लिए असम फेमस है और इतना प्रसिद्ध है कि लोग यहाँ पर दौड़े चले आते हैं, खींचे चले आते हैं और घूमने के लिए तो इससे प्यारी जगह कहीं हो ही नहीं सकती है। तो अब हम लोग आ गए हैं बाहर और अब हम लोग दिया लगाएंगे, क्योंकि मंदिर में दिया नहीं लगाते हैं, यहाँ गेट के बाहर ही है जो वहाँ पर ही दिया लगाया जाता है। मंदिर में शायद ज़्यादा धुआं या कुछ भी हो तो वहाँ पर लोग दिया नहीं लगाते हैं। तो ये देखिए मंदिर के बाहर हम लोग आ गए हैं और मंदिर की दीवारों से आप लगा पता आ, मतलब थोड़ा आइडिया लगा सकते हैं कि कितना पुराना मंदिर है। और जैसे आपने माता कामाख्या का ब्लॉग देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल वैसी ही आपको एक फ़ील आएगी यहाँ पे कि यस बहुत ही पुराना है, बहुत ही प्राचीन मंदिर है। और यहाँ के आसपास का जो एरिया है वो काफ़ी खूबसूरत है, यहाँ पर आप अपनी फ़ोटोग्राफी कर सकते हैं और यहाँ पर ज़्यादा भीड़ भाड़ आपको नहीं मिलेगी, तो शांति रहेगी, अच्छे से आप घूम सकते हैं। यहाँ आने के लिए आपको कनेक्टिविटी अच्छी मिल जाती है, चाहे आप गुवाहाटी से आ रहे हो चाहे फिर आप जोरहाट से आ रहे हो। अगर आपका खुद का व्हीकल है, जिस तरह से अगर मैं जोरहाट में ही रहती हूँ और मैं अपने व्हीकल से गई थी, तो आपके लिए बहुत ही ईजी है, आप बहुत जल्दी पहुँच जाएंगे यहाँ पर।
तो अभी हम लोगों की हो गई है जाने की तैयारी, क्योंकि अभी बहुत टाइम हो गया है, करीब दो बज चुके हैं और अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। बस दिया लगाएंगे और फिर हम घर के लिए निकल जाएंगे। तो यहाँ पर ये है दिया लगाने की, यहाँ पर आपको दिया लगाना होता है। तो दिया मैंने यहीं से ही ख़रीदा था, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी अगर आप आसपास से आ रहे हैं तो अपने घर से ही देसी घी का, शुद्ध घी का दिया लेकर आएँ। तो इस तरीके से यहाँ पर लोग दिया लगाते हैं और अपनी मन्नत मांगते हैं। तो I hope आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा, इसकी जानकारी पसंद आई होगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।